हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं यादव पांडे, स्वागत है मेरे YouTube channel target with knowledge onlineclasses में। दोस्तों, आज मैं फिर से एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूं। आज हम Preposition between के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। प्रीपोजिशन जो Between है उसके यूज़ कहाँ पर किया जाता है, इन सब के बारे में आज हम इस क्लास में जानेंगे। दोस्तों, यह जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही नॉलेजफुल होने वाली है। आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं या पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले मेरे YouTube channel target with knowledge onlineclasses को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल का आइकन को भी दबाना मत भूलिए, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने कुछ रूल्स लिखे हैं, जो Preposition between है उसके यूज़ के कुछ रूल्स लिखे हैं और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखा है। हम इस रूल्स और एग्जाम्पल्स के माध्यम से Preposition between को समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं जो Preposition between है उसका रूल क्या है। जो Preposition between है उसका रूल है, Between का अर्थ होता है बीच में। जो Preposition between है उसका हिंदी में अर्थ होता है बीच में। इसका प्रयोग तब होता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में हो तो Between का प्रयोग करते हैं। ठीक है, Between का हिंदी में अर्थ होता है बीच में, और जो Between प्रीपोजिशन है इसका यूज तब होता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में हो तो उस कंडीशन में Preposition between का यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए हम इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर मैंने पहला एग्जाम्पल लिया है, I was sitting between the door and the table. ठीक है, मैं दरवाजा और टेबल के बीच में बैठा था। ठीक है, I was sitting अर्थात मैं किसके बीच में बैठा था, the door, door मतलब दरवाजा और टेबल, the table, table मतलब मेज। मैं दरवाजा और टेबल के बीच में, जो डोर है और जो टेबल है उसके बीच में बैठा था। तो यहाँ पर जो नाउन है वो क्या है, आई। आई मतलब मैं, मैं मतलब नाउन। ठीक है, तो यहाँ पर दो नाउन है, इसलिए इन दो नाउन के सामने हमने Preposition between का यूज किया है। ठीक है, यहाँ पर मैंने लिखा है इसका प्रयोग तब होता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो व्यक्ति, इसमें लिखा है दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में हो तो Preposition between का यूज किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर the door और the table ये क्या है, दो वस्तु है, इस कारण से यहाँ पर Preposition between का यूज किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर Between क्या है? प्रीपोजिशन है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल को समझते हैं। He is sitting between Ram and Shyam. He is sitting between Ram and Shyam, ठीक है, वहां राम और श्याम के बीच में बैठा है। वहां राम और श्याम के बीच में क्या है? बैठा है। तो यहाँ पर राम क्या है? एक नाउन है। श्याम क्या है? एक नाउन है, ठीक है। राम और श्याम क्या है? एक नाउन है। यहाँ पर दो व्यक्ति का नाम आ रहा है, इसलिए राम एंड श्याम के पहले हमने Preposition between का यूज किया है, ठीक है। He is sitting between Ram and Shyam, वहां राम और श्याम के बीच में बैठा है, ठीक है। वहां कहाँ बैठा है? राम और श्याम के बीच में, ठीक है। तो फिर ही क्या है? एक नाउन है। ही मतलब वहां, वहां मतलब कोई व्यक्ति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल को समझते हैं। Put this box between red and green box. ये जो बॉक्स है इसको कहाँ रखना है? रेड और ग्रीन बॉक्स के बीच में रखना है, ठीक है। इस बॉक्स को रेड बॉक्स और ग्रीन बॉक्स के बीच में रख दो। तो यहाँ पर रेड एंड ग्रीन है, ठीक है, रेड एंड ग्रीन आया है, इस कारण से जो रेड एंड ग्रीन बॉक्स आया है इस कारण से यहाँ पर हमने Preposition between का यूज किया है, ठीक है। रेड बॉक्स ग्रीन बॉक्स ये क्या है? नाउन है। यहाँ पर दो नाउन है, इस कारण से इसमें दो वस्तु के बीच या दो वस्तु होने के कारण इसके सामने हमने Preposition between का यूज किया है, ठीक है। Put this box between red and green box, इस बॉक्स को रेड बॉक्स और ग्रीन बॉक्स के बीच में, लाल बॉक्स और हरे बॉक्स के बीच में रख दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल को समझते हैं। He divided his property between his two sons, ठीक है। ही डिवाइडेड, वहां डिवाइड कर दिया। कौन डिवाइड किया? ही, ही मतलब नाउन, ठीक है। ही डिवाइडेड his property, उसने उसकी प्रॉपर्टी को, उसकी जो संपत्ति है उसको किन किन के बीच में डिवाइड कर दिया? His two sons, उसके दो पुत्र के बीच में, उसके दो बेटे के बीच में उसके जो प्रॉपर्टी है उसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। He divided his property between his two sons, ठीक है। वहां अपने प्रॉपर्टी को उसके दो बेटे में क्या कर दिया? डिवाइड कर दिया, बांट दिया गया, ठीक है। यहाँ पर टू सन्स आया है, टू सन्स मतलब दो व्यक्ति, दो व्यक्ति मतलब नाउन, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर Preposition between का यूज किया गया है, ठीक है। चलिए एक बार रिवाइंड कर लेते हैं। Between का अर्थ होता है बीच में, Between का अर्थ होता है बीच में, और इसका प्रयोग तब किया जाता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में हो, तो वहां पर Preposition between का यूज किया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल को समझते हैं। I was sitting between the door and the table, मैं डोर और टेबल, ठीक है, मैं डोर और टेबल के बीच में बैठा था। तो यहाँ पर डोर एंड टेबल क्या है, नाउन है, दो नाउन है, दो वस्तु है, इस कारण हमने यहाँ पर Preposition between का यूज़ किया। इसी प्रकार से he is sitting between Ram and Shyam, Ram और श्याम, ठीक है, यहाँ पर दो व्यक्ति हैं, ठीक है, अर्थात नाउन है, इसलिए यहाँ पर Preposition between का यूज़ किया गया है। राम एंड श्याम के आगे Preposition between का यूज़ किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, put this box between red and green box. इस बॉक्स को रेड लाल बॉक्स और ग्रीन बॉक्स हरा बॉक्स के बीच में रख दो। यहाँ पर जो बॉक्स है रेड बॉक्स और ग्रीन बॉक्स है, क्या है, वस्तु है, दो वस्तु है, इस कारण से red box and green box के सामने हमने Preposition between का यूज किया है। He divided his property between his two son, ठीक है, वहां अपने प्रॉपर्टी को किसके बीच में डिवाइड कर दिया, उसके दो पुत्रों के बीच में डिवाइड कर दिया। यहाँ पर टू सन्स आया है, इस कारण से यहाँ पर his two sons के सामने Between Preposition between का यूज किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की क्लास में हमने Preposition between क्या होता है और Preposition between का यूज़ कहाँ पर किया जाता है, इन सब के बारे में विस्तृत रूप से जाना। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों यहाँ जो वीडियो है आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को यहाँ क्लास समझ में आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर शेयर करें। और अभी तक आप लोगों ने मेरे YouTube channel target with knowledge online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे YouTube channel target with knowledge online classes को जरूर सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ सब्सक्राइब के बटन के साइड में एक बेल का आइकन बना है उस पर क्लिक कर दे, ताकि मैं जब भी नए नए कोई वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, कल फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।